हाई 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 भारत जनता पाटे युवा मोर्चा दुवारा बीते 23 अगस्ट को जार्खन राज के युवाओं को लगातार 5 बरसों तक ठागने के बाद रोजकार की मांग को लेकर जार्खन सीम अवास घहराव के दौरान पुलीस दौरा भाजपा नेताओं और युवा कारकारताओं पर बेहरमी और बरबरता पुर्ण लाठी चार्ज किये जाने के बिरोध में सनिवार को साहिब गंज नगर मंडल भाजपा के दौरा राजमहल विदायक अनन तोजा के हेमन सोरेन के खिलाब जम कर नारे बाजी की बता दे कि साहिब गंज जिले के सभी परखंट छेतरों में भाजपाईयों के दौरा मुकमंतरी हेमन सोरेन का पुतला दहन कारिकरम किया गया वहीं पुतला दहन के बाद राजमहल विदायक अनन तोजा ने मीडिया को कहा कि जब राज के यूबा रोजगार के लिए सरक पर लोकतांतरिक तरीके से अपनी बातों को रखते हैं तो उन पर हेमन सोरेन सरकार द्वारा लाठी डंडे के सहारे उनकी आवाज को दवाया ज कर रही है कि पूरे प्रदेश के नौजवान भारती जनता पाकी युवा मोचा के मित्रिक्तु में पांच लाग का रोजगार की मांग को लेकर के जो वादे हमन्तोरेन जी ने किया था उन्होंने कहा था कि हम सब्ता में आएंगे पांच लाग नौजवान को रोजगार देंगे पांच साल में पचीस लाग में कितने लोगों को आपने रोजगार देने का काम किया उन्होंने कहा था कि जिसको रोजगार नहीं दे पाएंगे उनको बेरोजगारी भग्ता 5000 और 7000 देंगे पूरे जारखंड के युवा मोर्चा के नित्रत में नोजवान जाकर के सरकार से पुछ रहते कि हमारे 5000 और 7000 का कितना लोगों का भग्ता अपने दिया है पूरे नोजवान संबीदा कर्मियों को कहा था कि हम अस्थाई कर देंगे अनुबंद कर्मियों को कहा था कि हम अस्थाई कर देंगे ये सवाल नोजवान जा करके और राची के मोराबादी मैदान से मुखमंत्री जी से पूछ रहते कि मुखमंत्री जी मेरा पांच लाक रुद्गार का क्या हुआ हमारे बिरुद्गारी भत्ता का क्या हुआ हमारे अस्थाई करन का क्या हुआ 72,000 हर गरीब परिवार को प्रतेक साल देने का वादा किया था उसका क्या हुआ और बद्रे में पूरा राज ने देखा है कि साइदंग रेज भी पीछे चुट गए एक बरबर तरीके से हमंद सोरेंजी की सरकार ने नोजवानों की आवाज को दबाने का काम किया था आदर्नी प्रदेश अध्यच बावुलाल मरांडी जी की मोराबादी में सवा हो रही थी और टियार गैस के गोले भेक करके और बावुलाल मरांडी जी के स्वंबोधन के समय गोले बरसाये जा रहे थे किस प्रकार से रबर बुलेट का परियोग किया गया कितने सैक्र दर्जनों कारकरता जखनी हुए ये लोकतल्त्र हैमंत तोरेंजी तिहास के दिन में ये काला ध्याय है और इस काले ध्याय को धारखंड की जनता न तो कभी माब करेगी ये सिद्धो कानू की धर्ती है सिद्धो कानू जी ने अंग्रेजों के दमन के खिलाफ अबाज उठाई थी ये प्रदेश के नौजवान आपके जूटे वादे आपके जूटे नारे ज्यम्यम कांग्रेश की शरकार ने नौजवानों से जुकिया था इसके खिलाफ एक उल्गुलान और हूल का संकल्प और इसी का प्रतिकार में आज काला दिवस के रूप में सरकार के इस दमनकारी निती के बिरोध में हम लोगों ने पुतला धहन किया है और यह अब जंता की अदालत में हम ले जाने वाले हैं युवाओं के ऊपर जो रोजगार मांगने को लेकर के आपने जो लाखी चांड कि युवाओं की अवाज को में तृतु दिया है इस में तृत को आपने जो दबाने का काम किया है युवाह मोचा और भारती जंता पार्टी प्रदेश के उन लाखो नोजवान इस에서도 गाव içerए को छोपाल पर ले प्रतिबद्ध हो करके अमलोग कल्प की रक्षा के पिसा में हम सब मर्यतन स्था करेंगे भारत पाता की जये करो sabidu कर दोदी सरकार डोप सरुफ मेनों करो 161 कर दोद पादेने capable पार back क्याएं लोग तंद्र में लाखी संद्र नहीं चलती लोग संद्र में लाखी संद्र नहीं चलती बड़ी खाबरों के लिए देखते रहें अटल भारत बड़ी खाबरों के लिए देखते रहें अटल भारत